हेलो फ्रेंड्स, कल मैंने एक डब movie देखी anweshippin Kandethum. शुरुआत में लगा कि शायद ज़्यादा मज़ेदार नहीं है, लेकिन धीरे धीरे movie छोड़ने का मन ही नहीं किया और लास्ट सीन तक आप वहीं बैठकर पूरी movie को देखा। Movie का सेंटर है एआई आनंद नारायण है। Movie दो केस के बारे में है। पहले केस जो है वो 1993 में teenage Lovely Mathan murder case है, जहां लोकल पुलिस पर बहुत प्रेशर है। आनंद और उसकी टीम केस को सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन लास्ट मोमेंट पर कुछ ऐसा होता है कि आनंद और उसकी टीम को सस्पेंड कर दिया जाता है। कुछ टाइम बाद एक अनऑफिशियली केस और उन्हें दिया जाता है जिसमें वो अपने ऊपर लगे दाग को मिटा सकें। ये केस छः साल पुराना है और कोई इससे सॉल्व नहीं कर पाया। ये केस भी एक श्रीदेवी नाम की लड़की के मर्डर का है। अब क्या आनंद और उसकी टीम ये केस सॉल्व कर पाएगी? क्या आनंद अपने ऊपर लगा दाग हटा पाएगा? ये जानने के लिए आपको movie ज़रूर देखनी चाहिए। Movie के Writer Jinu Abraham हैं, जिनकी स्टोरी बहुत स्ट्रॉन्ग है और साथ में Darwin का डायरेक्शन भी स्टोरी को अच्छे से प्रेजेंट करने में मदद करता है। Santhosh Narayanan का संगीत ठीक है। Gautham Sankar की Cinematography बहुत अच्छी है। नाइन्टीज़ की लोकेशन को काफ़ी अच्छे ढंग से कैद किया गया है। Saiju Sreedharan की एडिटिंग भी अच्छी है। निक्सोन जॉर्ज की साउंड डिज़ाइनिंग भी कमाल है। Movie में Tovino Thomas ने आनंद नारायण के किरदार को जिस संदगी संजीदगी से पेश किया है वो बहुत अच्छा है। Aadhya Prasad acting very good. Arthana Bina का काम भी बहुत अच्छा है। Ramya Suvi ने अपने कैरेक्टर के साथ न्याय किया है। Rahul Rajagopal भी अपने किरदार में फिट हैं। Harisree Ashokan का काम भी अच्छा है। Indrans को स्क्रीन टाइम कम मिला है, लेकिन उन्होंने काम अपना बखूबी किया है। विथिन प्रमोद Siddique ने भी अपने अपने किरदार को अच्छे ढंग से प्रेजेंट किया है। Nishanth Sager, शम्मी जफर इडुकी, Nandhu ने भी अपना काम बखूबी निभाया है। Vijayakumar और अश्वथी और बाकी सभी कलाकार अपने अपने किरदार में फिट हैं। Movie का नेगेटिव ये है कि movie डब है, इसलिए थोड़ी बीच बीच में अड़ता है, लेकिन और ओवरऑल movie बहुत अच्छी है। मलयालम सिनेमा में बहुत अच्छा काम किया गया है। मतलब आपको एक ही movie में दो केस और दोनों सस्पेंस से भरपूर, आपका दिमाग खुद ब खुद इन्वेस्टिगेशन में लग जाता है और जब लास्ट में सस्पेंस का राज पता चलता है तो मज़ा आ जाता है। देखो ना, कोई बहुत ज़्यादा शोर वाले गाने नहीं हैं movie में, movie में ना कोई बेकार का ड्रामा, लेकिन सच में movie देखकर मज़ा आ गया। इसके लिए इसके मेकर्स को और कलाकार्स को thanks. आप ज़रूर इंजॉय करें anweshippin Kandethum Netflix पर।